हेले स्टुडेंट्स, आज हम गती के जो तीन समीक्रण होते हैं, उनको अच्छे से व्युत्पन्य करना सीखेंगे, और ये कक्षा ग्यार्मी की जो फिरिक्स है, उसमें काफी जादा इंपोर्टेंट रहते हैं, तो कई बच्चों का कमेंट आया कि सर गती के समीक्रणों को क यहाँ पर आती रहीगी, तो उसमें पहला सेग्मेंट अपना है गती के समीक्रण, तो सबसे पहले तो मैं आपके सामने गती के समीक्रणों को लिखना चाहूँगा, तो गती के जो पहला समीक्रण है वो होता है, भी बरावर, यू प्लस एटी, दूसरा होता है, एस बरावर, यू टी, प्लस, एक बटे दो, एटी स्क्वेर, और तीसरा होता है, बी स्क्वेर बरावर, यू स्क्वेर, प्लस, तो एटी के तीनों समीक्रण है, लेकिन सबाल यह उठता है, कि यहां पर यह यू क्या है, भी क्या है, टी क्या है और एस क्या, यह सवाल उठता है न, कि यहां पर यू, भी, टी, एस यह हैं क्या आखे, इनको आज हम देखने वाले, तो हमने इसको साइड में रखा, सबसे पहले यदि हम बात करें, यू की, यह छोटा यू आप देख रहे हैं, यह कहलाता है प्रारमधिक बेग, कोई भी बस्तू जब किसी बेग से चलना प्रारमभ करती है, तो उसे हम कहते हैं प्रारमधिक बेग, उसके बात जो भी है, वो है अंतिम बेग, मतलब जो बस्तू अंत में बेग पकड़ लेती है, उसे बोलते हैं अंतिम बेग, जैसे हम बोलते हैं कि कोई बस्तू 4 मीटर पर सेकंड से चलना स्टार्ट करती है, लेकिन कुछ टाइम बाद उसका बेग 8 मीटर पर सेकंड होगा तो 4 मीटर पर सेकंड उसका प्रारम्बिक बेग होगा और कुछ समाय बीतने के बाद उसका बेग हो जाता है 8 मीटर पर सेकंड तो 8 मीटर जो होगा वो उसका अंतिम बेग होगा तो इसके बीच में कभी-कभी कोई time भी जो है ब्यतीत हो जाता है जो t small t है ये कहलाता है समाय जो time भीतीत होता है वो small t है और इसमें जब कोई बस्तू एक जगाए से दूसरे जगाए चलके जाती है तो यहाँ पे कुछ दूरी तय हो जाती है ठीक है कोई बस्तू जब एक चाल से चल रही होती है और उसकी चाल में जब ब्रद्धी होती है तो अचानक से उसकी speed बढ़ जाती है इसे तुरण कहते है तो यह क्या है तो कुल मिलाकर ये सब्दा वली है जिसको आपको यहाँ पे याद रखोंगे तो यहाँ पे हमने इसको प्र्रं समीक्रण शु drought लुख गती का जो प्रघ्रン समीक्रण है उसको हम यहां पे क्या कर रहे हैं आज व्युद्पर्ण करना सीख रही हैं तो आसा करता हूँ कि आपको अच्छे समझ में आएगा बस ध्यान से देखिएगा तो पूरा अच्छे समझ में आने वाला है एक एक चीज अच्छे से के लिए होने वाली है देखो गती का पहला समीचन सबसे सरल है इसमें तुरण का सूत लगेगा तो अपन यू भी यहां पर भासा लिखते हैं कि माना किसी बस्तू का प्रारमभिक बेग यू है अंतिम बेग भी है तो ऐसा लिखते हैं माना किसी बस्तु का प्रारंभिक बेग प्रारंभिक बेग यू है तथा टी समय पस्चार कुछ टाइम लगेगा तो टी समय पस्चार बस्तु का जो अन्तिम्बेग है वो भी हो जाता है बस्तु का अन्तिम्बेग भी हो जाता है तो तुरण तुरण का सूत्र ए बराबर होता है वेग में परिवर्तन बटे समय वेग में परिवर्तन क्या हो रहा है तो तुरण ए बराबर होता है वेग में परिवर्तन बटेश समय अब देखो कैसे जैसे मालो की यहाँ पे एक बस्तू रखी हुई है अब इसकी स्पीट यहाँ पे है तो कुछ स्पीट से चल रही होगी तो उसे बोलते हैं प्रारम बिग बेग अब वो कुछ टाइम लेगी और यहाँ से पहुँचेगी यहाँ तो यह एस दूरी ताय हो जाएगी और उसका जो अंतिम बेग है वो भी हो जाएगा ठीक है और यहाँ से यहाँ तक कौछने में कुछ टाइम भी लगता है तो टी हो जाता है तो यहाँ पर तुरण का फॉर्मूला लगाएंगी तो बेग में परिवर्तन बटे समय में बेग में परिवर्तन भी माइनस यू समय मतलब टी इसके बटे कुछ नहीं है तो एक कर लेंगे और करेंगे त्रियक गुणा इसका इसमें होगा इस इन दोनों का एक में होगा तो देखो वी माइनस यू का एक में करोगे तो वी माइनस यू ही आएगा और A का T में करोगे तो आएगा 80 अब U का पक्छान तर इस तरफ कर लेंगे तो V बरावर माइनस का जो U है इस तरह पाएगा तो प्लस का U हो जाएगा तो U प्लस 80 तो हो गया ना सिद्ध तो V बरावर U प्लस 80 और यही गती का प्रथम समीकन है इसको आप अच्छे से कर लीजेगा उम्मीद है कि अच्छे समझ में आ गया होगा तो आप इसके बाद हम लोग सेकेंड समीकन वियुद परने करेंगे तो आप बने रहिएगा सेकेंड चनल को सब्सक्राइब करके भी रखिएगा ताकि यहां पर जो इंपर्टन्ट चीजें हैं वो आपको यहां पर मिलती रहे हैं थैंक्यू